जी हाँ दोस्तों, अब आप mutual fund में निवेश कर सकते हैं Upstox के थ्रू बहुत ही आसानी से। आज हम यही जानेंगे कि mutual fund में निवेश kaise kare Upstox के थ्रू। आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं और मैं आपको वीडियो के लास्ट तक बिल्कुल आसानी से समझा दूंगा कि आप जो है mutual fund में Upstox के थ्रू कैसे निवेश करेंगे। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो में और देखते रहिए। और दोस्तों मैं निवेदन करना चाहूँगा अपने उन सभी दोस्तों से जो चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Dr. Manoj singh channel को और बगल में जो बेल आइकन का घंटा है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तक समय से पहुंचता रहे। तो ये देखिए दोस्तों, हम अपने Upstox के मोबाइल एप्लीकेशन पे हैं, जो इनका मोबाइल ऐप है। उसमें जैसे ही आप लॉगिन करेंगे और invest पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने खुल करके सामने आएगा। दोस्तों आप इसे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में भी कर सकते हैं Upstox के। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने Upstox के मोबाइल एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे, जिन लोगों के पास Upstox में डीमैट या ट्रेडिंग अकाउंट है तो वो लॉगिन करके invest पे आ सकते हैं, और जिन लोगों के पास नहीं भी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पे जाइए और अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट Upstox के साथ खुलवाइए बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि mutual fund में आप निवेश kaise कर सकते हैं Upstox के थ्रू। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों तीन चीज़ें इन्होंने दी हुई हैं। आप डिजिटल गोल्ड भी बाय और सेल कर सकते हैं, आईपीओ में आप पैसा लगा सकते हैं और mutual fund में निवेश कर सकते हैं। दोस्तों चॉइस फ्रॉम दस हज़ार प्लस टॉप जो है mutual fund की जो स्कीमें हैं वो इनके पास हैं। तो देखिए हम व्यू ऑल पे, व्यू ऑल फंड्स पे क्लिक करके देखते हैं तो ये हमें जो है मोबाइल ऐप रीडायरेक्ट करेगा बहुत सारी स्कीमों पर, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपके सामने खुल करके सामने आ जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे mutual fund है और ये बहुत सारी जो है स्कीमें हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों डायरेक्ट mutual fund, तो डायरेक्ट mutual fund क्या होता है, एएमसी क्या होती है, इस पे दोस्तों हम बहुत ही जल्द एक वीडियो बनाने वाले हैं और समझाने वाले हैं कि एएमसी क्या होती है, mutual fund किस तरीके से काम करता है। दोस्तों ये उन लोगों के लिए वीडियो होगा जो mutual fund के बारे में बहुत अधिक नहीं जानते हैं। जो जानते हैं उन दोस्तों के लिए मैं बताना चाहूँगा कि आप Upstox में कैसे mutual fund में निवेश कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब आगे देखते हैं। और यहाँ पे चाहें तो आप अपने हिसाब से जो है फ़िल्टर भी कर सकते हैं। इन्होंने फ़िल्टर दिया हुआ है, यहाँ पे फ़िल्टर करेंगे तो यहाँ से देखिए आप फंड हाउस जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे फंड हाउस हैं, Axis, BOI, Baroda Pioneer, Birla Sun Life, Canara Robeco, DHFL है ना, DSP, Edelweiss, Franklin, HDFC, ICICI, IDFC, IDFC, IIFL, India Bulls, Invesco, Kotak Mahindra, Larsen and Toubro, LIC, बहुत सारे, मोतीलाल, निप्पॉन, पराग, हाँ ये देखिए दोस्तों बहुत सारे, SBI, Shriram, Sundaram, Tata, UTI, बहुत सारी एमसी हैं। आप जिस भी एमसी में चाहें उसको सिलेक्ट यहाँ से एमसी को कर सकते हैं। उनकी कितनी स्कीमें हैं इनके पास वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब सपोज करिए मैं एक्सिस को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने एक्सिस सिलेक्ट करा और यहाँ पे करा अप्लाई।
अब जितनी स्कीमें एक्सिस की यहाँ पे हैं वो सारी यहाँ पे आ जाएंगी। देखिए एक्सिस की ये growth, Axis small cap fund direct, ये ग्रोथ है। दोस्तों अगर आप निवेश के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर वीडियो है, आप वहाँ पे जाएं और देखें कि निवेश के क्या फ़ायदे हैं। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें इसमें Mutual fund में दिखाई हुई हैं। ये देखिए ग्रोथ है ना, वन ईयर का रिटर्न, थ्री ईयर का रिटर्न, फाइव ईयर का रिटर्न। आप इसको खोल के और भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, आप इसके बारे में और भी जान सकते हैं, है ना। तो ये देखिए यहाँ पे इन्होंने Mutual fund की ये जो है डिटेल्स है, एक्सिस स्मॉल कैप फंड है ये, है ना, इक्विटी स्मॉल कैप फंड है। नीचे आएंगे रिटर्न दिखाएगा आपको, वन ईयर का रिटर्न कितना है, थ्री ईयर का रिटर्न कितना है, है नी। आपने अगर बैंक अकाउंट में पैसे रखे होते तो उस पर आपको कितना रिटर्न मिलता, फिक्स्ड डिपॉजिट पे कितना है, दिस फंड अगर इसमें पैसा लगाया होता आपने तो कितना मिलता। ये देखिए रिजल्ट शो कर रहा है, है ना। ये देखिए फंड की डिटेल उनतीस नवंबर दो हज़ार तेरह से ये शुरू है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपये है, है नहीं। एक्सपेंस रेशियो ये है। जैसा कि दोस्तों हमने पहले ही बताया कि एक्सपेंस रेशियो, एएमसी और फंड, इसके बारे में हम एक बहुत जल्द वीडियो लाने वाले हैं, लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बगल में जो बेल आइकन का घंटा उसको ज़रूर प्रेस करना है ताकि आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तक जाता रहे। तो दोस्तों हम बहुत ही बारीकी बारीकी से जो है समझेंगे, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन पूरी बारीकी से मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूंगा। ये देखिए दोस्तों expense ratio, lock in period, आप कितने समय तक के लिए पैसे को डालना चाहते हैं वो आप पीरियड अपना लॉक कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों फंड का पोर्टफोलियो, होल्डिंग, किस किस जगह कितनी कितनी होल्डिंग है, कितना पैसा इन्होंने लगाया हुआ है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर खुल के आ जाएंगी। ये देखिए क्लियरिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया में इनकी दस पॉइंट फोर्टी थ्री परसेंट जो है पैसे लगाए हुए हैं इन्होंने फंड ने, है नी। ये देखिए टाटा एलेक्सी में फाइव पॉइंट फोर फाइव प्रतिशत पैसा, जेके लक्ष्मी सीमेंट में इतनी होल्डिंग है, है ना, इतने प्रतिशत होल्डिंग है, है ना। फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्री लिमिटेड में थ्री पॉइंट टू परसेंट। और भी आप देखना चाहते हैं तो यहाँ व्यू मोर पे क्लिक करेंगे और ये देखिए ये आपको सारी होल्डिंग दिखाएगा कहाँ पे कितनी कितनी होल्डिंग है। ये देखिए सिटी यूनियन बैंक लिमिटेड में टू पॉइंट टू सेवन प्रतिशत। तो ये देखिए ये आप पूरा पोर्टफोलियो फंड का देख सकते हैं कि मैं जो पैसा लगा रहा हूँ वो ये फंड हाउस जो है कहाँ पे निवेश कर रहा है, है ना, वो आप यहाँ से देख सकते हैं। फंड मैनेजर का नाम आप यहाँ से देख सकते हैं, एक्सपीरियंस है ना यहाँ से देख सकते हैं, क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, है ना। ये देखिए नेम यहाँ से देख सकते हैं, एक्सपीरियंस सिक्स ईयर का आप यहाँ से देख सकते हैं, क्वालिफिकेशन यहाँ से देख सकते हैं, कौन आपके पैसे को मैनेज कर रहा है जो आप फंड में लगा रहे हैं, वो सारी डिटेल आप यहाँ से जो है दोस्तों जान सकते हैं, है ना। अभी देखिए, अब हम यहाँ से देखिए, यहाँ पे दो ऑप्शन देता है ये आपको, वन टाइम और स्टार्ट एसआईपी। तो वन टाइम में जो है जितना पैसा आप एक साथ लगाना चाहते हैं, यानी कि लमसम जिसे कहते हैं, तो आप वन टाइम पे क्लिक करेंगे तो एक साथ जितना पैसा आपको लगाना है आप उतना लगा सकते हैं। लेकिन स्टार्ट एसआईपी, मैं भी, मेरा भी मानना ये है दोस्तों, हमें एसआईपी के थ्रू ही जाना चाहिए। इससे क्या होता है कि बढ़ते हुए और घटते हुए हर टाइप के मार्केट में हमारा पैसा लगता है, जिससे एवरेज आउट होता रहता है। तो अगर मार्केट बहुत बढ़ेगा तब भी आपका पैसा लगेगा और मार्केट गिरेगा तब भी आपका पैसा लगेगा। तो एसआईपी के थ्रू जाना बहुत ही अच्छा एक विकल्प है हमारे पास। और इसमें जो है हर महीने की हम एक डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। आप यहाँ पे जो है ये देखिए दोस्तों, आप मंथली जा सकते हैं, है ना, आप मंथली निवेश करिए और देखिए select date deduct SIP amount, आप वो डेट सिलेक्ट कर सकते हैं जिस डेट में आप जो है अपना अमाउंट कटवाना चाहते हैं अपने अकाउंट से, तो वो डेट आप यहाँ पे डाल सकते हैं। हमने जो है फ्रीक्वेंसी मंथली मंथली डाल दी एसआईपी की, है ना, और यहाँ पे हमने डेट सेलेक्ट कर ली। अब हम यहाँ पे अमाउंट पे क्लिक करेंगे और आगे चलेंगे। अब देखिए ये बता रहा है एंटर अमाउंट, आप जो है इसमें पाँच सौ रुपये, दो हज़ार रुपये और पाँच हज़ार रुपये, आप इतने रुपये का मंथली निवेश जो है चालू कर सकते हैं और आप इससे अधिक भी जो है निवेश कर सकते हैं, है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या हो गया, हमने अमाउंट एंटर कर लिया, अपनी डेट सेलेक्ट कर ली। अब जो है हम आगे चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने अमाउंट एंटर कर लिया, है ना। अब हम ऐड फंड करते हैं। तो जब हम ऐड फंड करेंगे तो ये दोस्तों हमें ले जाएगा अमाउंट टू डिपॉजिट, है नी। ये मेरा बैंक अकाउंट लगा हुआ है प्राइमरी, इसके थ्रू भी मैं पैसा दे सकता हूँ Mutual Fund को, मैं यूपीआई से पैसा दे सकता हूँ। और ये देखिए यहाँ पे जो है दिखा रहा है, ये नेट बैंकिंग के थ्रू भी मैं पैसा दे सकता हूँ। लेकिन नेट बैंकिंग के थ्रू जब मैं दूंगा तो मेरे को सात रुपये लगेंगे पर ट्रांजैक्शन, है ना। यूपीआई से बिल्कुल फ्री पैसा जाएगा। तो ये देखिए आप यहाँ पे दो माध्यम है, आप जो है जो प्राइमरी अकाउंट है, ये मेरा थ्री इन वन अकाउंट है, तो डायरेक्टली मेरा फंड Upstox के अकाउंट में और मेरे बैंक अकाउंट में आता है बिना किसी चार्ज के। और आपका अगर चार्ज लगता है, आपका कोई दूसरा बैंक लगा हुआ है, तो आप यूपीआई से पैसा दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चलिए दोस्तों, हमने ये सारी चीज़ें जान ली। अब हम जानते हैं और भी, और हम क्या-क्या चीज़ें इसमें फ़िल्टर कर सकते हैं, है ना। तो हम अभी यही जानेंगे कि और हम क्या-क्या चीज़ें फ़िल्टर कर सकते हैं। तो ये हमने एक एएमसी सेलेक्ट करी थी यहाँ पे। अब उसके बाद में जो है आप यहाँ पे देखिए, ये हमने यहाँ पे एएमसी सेलेक्ट करी एक्सिस। अब मैं इसको हटा देता हूँ। दूसरा जो ऑप्शन है वो है फंड की कैटेगरी। आप किस कैटेगरी में जाना चाहते हैं, इक्विटी में, डेट में, हाइब्रिड में, अदर्स में, आप किस में जाना चाहते हैं, है ना। फंड का रिस्क भी आप यहाँ पे तो तय कर सकते हैं, लो, Low to moderate, moderate, mod moderately high, high, very high. आप यहाँ से अपना रिस्क भी तय कर सकते हैं। तीसरा जो ऑप्शन है दोस्तों हमारे पास इसमें, आप जो है यहाँ पे पाँच सौ रुपये से शुरू कर सकते हैं एस I P, पाँच सौ से पाँच हज़ार तक, और पाँच हज़ार के अबव भी आप जो है जा सकते हैं। लॉक इन पीरियड भी आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं, three years, above three years, no lock in period आप कोई भी ना रखना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ से फंड हाउस देख लिया, फंड की कैटेगरी देख ली, रिस्क भी देख लिया, सारी चीज़ें आप यहाँ से मैनेज करके आप फंड के साथ में बहुत ही आसानी से जा सकते हैं। ये चिल्ड्रन के लिए, रिटायरमेंट के लिए आप बहुत सारी कैटेगरी यहाँ से चुन सकते हैं। हाइब्रिड फंड है, ये देखिए, है नहीं, ये हाइब्रिड फंड है, ये डेट फंड है, गिल्ट हैं, है ना। इक्विटी में आप चुन सकते हैं, ये इक्विटी वाले फंड हैं। ये देखिए आप यहाँ से एक बहुत मज़ेदार फंड है इंडेक्स फंड। दोस्तों इंडेक्स तो सभी जानते होंगे, निफ्टी फिफ्टी, आप उस टाइप के फंड चुन सकते हैं। देखिए टाटा इंडेक्स फंड है इनके पास, तो ये टाटा इंडेक्स फंड आप चुन सकते हैं। इसके रिटर्न वगैरह और सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। जिस प्रकार का इंडेक्स रिटर्न देगा उसी प्रकार का रिटर्न ये हमें देगा, तो आप इंडेक्स के साथ जा सकते हैं यहाँ से, है ना। और ये देखिए वन ईयर का रिटर्न दिखा रहा है, थ्री ईयर का दिखा रहा है, सारी चीज़ें देख सकते हैं आप, है ना। कहाँ कहाँ पे कितना पैसा लगता है वो सारी चीज़ें देख सकते हैं, पूरा आप इसका होल्डिंग देख सकते हैं। सिप के बारे में जान लेते हैं, मंथली आप डेट सेलेक्ट करें, अमाउंट यहाँ पे आप दे दें इसको। देखिए एंटर अमाउंट मात्र एक मात्र और मात्र एक सौ पचास रुपये से आप इंडेक्स फंड में निवेश चालू कर सकते हैं। मात्र एक सौ पचास रुपये, दो हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये प्लस, इससे प्लस आप जैसी आपकी क्षमता है आप वैसे जो है इसमें अपना निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप दोस्तों Mutual fund में Upstox के साथ बहुत ही आसानी से निवेश कर सकते हैं, यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था। तो I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया हो कि Upstox के साथ आप Mutual fund में निवेश कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने उन दोस्तों के साथ जो निवेश करना चाहते हैं Mutual fund में। और दोस्तों कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बगल में जो बेल आइकन का घंटा है उसको ज़रूर हिट करें और ऑल पे क्लिक करें ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तक समय से पहुंचता रहे। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।